आज के वीडियो में हम evs के मैप सेक्शन के कुछ सम्स को स्टार्ट करने वाले हैं। मैं आपको कुछ मॉडल क्वेश्चंस बताऊंगा। इसके पहले मैंने ऑलरेडी बताया था कि आपको जब evs के मैप से क्वेश्चंस करने होंगे तो आपको क्या-क्या करना पड़ता है और किस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, कौन-कौन से मेहनत, आप कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने चाहिए ताकि आप evs के ये 20 मार्क्स जो मैप पे डिपेंड करते हैं वो इजीली स्कोर कर सके। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी दोस्तों, आप उसे ज़रूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, फिर इस वीडियो का कंटिन्यू कीजिएगा। तो मैंने उस वीडियो में बताया था कि पहला जो 10 मार्क्स का क्वेश्चन होता है वो होता है बेस्ड कि आपको एक मैप दिया होता है, मैप में कुछ सर्टन डेटा दिया गया होता है, उस बेसिस आपको 5 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है, और उन 5 क्वेश्चंस का आंसर देने पे आपको 10 मार्क्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो आज हम लोग उसी फर्स्ट टाइप के क्वेश्चंस के दो टाइप को करने वाले हैं। पहला होगा लोकेटेड सर्कल पे बेस्ड थोड़े सम्स होंगे और दूसरे जो क्वेश्चंस होंगे वो होंगे पाई डायग्राम पे बेस्ड, ठीक है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत इजीली मैं आपको सब कुछ डिटेल में समझाऊंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जरूर बने रहें। तो पहला क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ बिना किसी देरी के। First question is about located circle. मतलब यहाँ पे आपको डेटा जाहिर सी बात है सर्कल के थ्रू दिया गया होगा। ये देखिए यहाँ पे आपको सर्कल के थ्रू दिया गया है और डेटा को एक स्केल के थ्रू रिप्रेजेंट किया गया है कि आ, किस तरह से डेटा को शो किया जा रहा है। यहाँ पे आप साइड में देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे सर्कल के थ्रू शो किया जा रहा है कि सबसे छोटा सर्कल जो है वो शो कर रहा है, छोटा वाला सर्कल देखिए वो शो करता है अबाउट 10,000 यूनिट्स को, ठीक है। मीडियम साइज का सर्कल शो कर रहा है 50,000, और जब जो सबसे बड़ा सर्कल होगा वो शो करेगा 2,50,000 यूनिट्स को, ठीक है। यहाँ पे आपको जो क्वेश्चन है वो गिवन है अबाउट, ये स्केल बताया मैंने आपको कि एक छोटा सर्कल होगा कॉन्टिनेंट्स कंट्रीज के हिसाब से जो शो करेगा कि उस कंट्री में 10,000, देखिए स्केल का यहाँ पे लिखा है, मिलियन यूएस डॉलर्स को शो कर रहे हैं, ठीक है। तो मतलब क्वेश्चन कुछ ऐसा होगा कि पर्टिकुलर कंट्री में कितने मिलियन डॉलर्स का अमाउंट है वगैरह, ऐसा कुछ तो रहेगा। तो वहाँ पे अगर छोटा सर्कल है, जैसे कि यहाँ पे देखिए ये एक साउथ अफ्रीका कंट्री है, वहाँ पे एक सबसे छोटा सर्कल दिख रहा है आपको, कुछ सर्कल्स आपको रशिया में भी दिखेंगे, ठीक है। तो ये सब सर सर्कल्स के थ्रू शो किया जा रहा है कि उस पर्टिकुलर देश में कितना पैसा है, ठीक है। एक मीडियम टर्म का सर्कल अगर हुआ, जैसे कि आप देख सकते हैं जर्मनी में, यूके में, तो ये सब मीडियम टर्म के नहीं, थोड़े बड़े हैं। आ, इंडिया देख सकते हैं आप, इंडिया का जो सर्कल देख रहे हैं आप, एक मीडियम साइज का सर्कल है। एक बहुत बड़ा सर्कल ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं यूएसए में, ये एक बहुत बड़ा सर्कल है। तो यहाँ पे ढाई लाख मिलियन यूएस डॉलर है, ठीक है, इस कंट्री में ऐसा शो किया जा रहा है डेटा के थ्रू। तो ये तो मैं आपको डेटा के बारे में बता रहा था जस्ट, ठीक है, होप सो कि आपको समझा होगा। ये स्केल इस तरह से आपको डेटा समझना है, सब मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में अच्छे से बताया था, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपका, ये मैप का एनालिसिस बता रहा हूँ मैं सब, कि ये डेटा किस तरह से आपको सब कंट्रीज के हिसाब से देखना है। और यहाँ पे ये मैप किस बारे में है सर, वो भी पढ़ लेते हैं। ये मैप है सर, वर्ल्ड मैप है, ऑब्वियसली पता है, इंटरनेशनल टूरिज्म रिसिप्ट्स के बारे में। इंटरनेशनल टूरिज्म रिसिप्ट सर यानी कि 2015 ईयर में पर्टिकुलर कंट्री ने रिसिप्ट मतलब इनकम, टूरिज्म के थ्रू कितना इनकम जनरेट किया था, ये मैप उस बारे में है सर, ठीक है। तो इस पे ही बेस आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। एक फिक्स क्वेश्चन पूछा जाएगा जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, विच इज अबाउट थीम, कि इस क्वेश्चन में इस मैप का जो डेटा ये मैप शो कर रहा है उसका थीम क्या है, एक्चुअल में ये मैप है किस बारे में, तो दैट्स कॉल्ड थीम, है ना। तो ये क्वेश्चन यहीं पे पता चल जा रहा है इसका आंसर कि सर ये क्वेश्चन है अबाउट इंटरनेशनल टूरिज्म रिसिप्ट के बारे में, अबाउट 2015। अब आप देखिए नीचे सर, नीचे पहला क्वेश्चन दिखाया था आपको मैं, सेम यही क्वेश्चन पूछा गया, what is the theme of the map. तो यहाँ पे देखिए मैंने आपको बताया था कि इस क्वेश्चन में जो थीम होता है वो आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया गया होता है, वही सेम चीज़ यहाँ पे लिखी और ये आपको मिल गए आपके two easy marks. World international tourism receipts of 2015, ठीक है। सेकंड मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में भी, यहाँ भी देख लीजिए, विच कार्टोग्राफी, कार्टोग्राफी मतलब कि किस टेक्निक का यूज करके यहाँ पे डेटा को शो किया जा रहा है। तो ऑलरेडी, अ, ये सर्कल के थ्रू यहाँ पे डेटा शो किया जा रहा है, इसलिए इसे कहते हैं लोकेटेड सर्कल। और ऑब्वियसली मैंने आपको स्टार्ट में ही बताया था कि अभी जो हम लोग दो क्वेश्चंस करने वाले हैं वो लोकेटेड सर्कल पे बेस्ड होगा। तो लोकेटेड सर्कल जो कार्टोग्राफी या फिर टेक्निक यूज की जा रही है डेटा को शो करने के लिए, ठीक है। तो ये भी आपका दो मार्क्स का, ये दो मार्क्स के और दो मार्क्स के मतलब चार मार्क्स के क्वेश्चन तो आपको बहुत ईजी आप समझ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट भी होगा आपको मैप का डेटा अगर समझ आए किस तरह से पूरा डेटा देगा उसी बेसिस पे क्वेश्चन होंगे। ये देखिए आप आंसर को मत देखिए, मैं आपको क्वेश्चन समझाऊं उस पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। According to the map which country shows the highest international tourism receipts in 2015। अब आपको इसके लिए डेटा को ध्यान देना है। क्वेश्चन में क्या पूछा है कि किस कंट्री ने 2015, टू थाउजेंड, इंग्लिश का हिंदी प्रोनाउंसिएशन ही कर रहा हूँ, मतलब मीनिंग बता रहा हूँ कि किस कंट्री ने ईयर 2015 में सबसे ज्यादा टूरिज्म रिसिप्ट यानी कि सबसे ज्यादा कमाई की होगी, ठीक है। तो अभी मैंने आपको बताया कि सबसे छोटा सर्कल, यहाँ पे देखिए मैंने बताया था, सबसे जो छोटा सर्कल है वो शो करता है कि उस कंट्री ने दस हज़ार मिलियन डॉलर्स कमाए होंगे। अगर कोई मीडियम साइज का सर्कल था तो उसने क्या शो किया, उसने शो किया कि सर वो कंट्री ने उस साल पचास हज़ार मिलियन यूएस डॉलर्स कमाए होंगे। और अगर सबसे बड़ा सर्कल है तो वो सबसे बड़ा सर्कल यानी कि सबसे बड़ी इनकम को शो करता है, विच इज ढाई लाख मिलियन यूएस डॉलर। आपको अगर डेटा ना भी समझे, सिंपल है सर, इस पूरे मैप में मैंने इस डेटा के हिसाब से समझा, अब नॉर्मल इस पूरे मैप में जो कंट्री का सर्कल सबसे बड़ा है आंसर, उसने सबसे ज़्यादा इनकम की होगी, नहीं डेटा के अकॉर्डिंग, और ऐसे भी आप देख सकते हैं। तो यूएसए, यूएसए जो कंट्री है उसका जो सर्कल है वो सबसे बड़ा है। इट मीन्स कि यूएसए कंट्री ने सबसे ज़्यादा रिसिप्ट यानी कि इनकम जनरेट की थी उस साल, ठीक है, in the in terms of tourism. तो वही सेम आंसर यहाँ पे देख सकते हैं आप, यूएसए ने सबसे ज़्यादा highest international tourism receipt in 2015। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ आपको, आंसर भी दिया है तो, लेकिन मैं आपको क्वेश्चन समझा रहा हूँ। आंसर तो आप फिर भी कहीं से भी जुगाड़ कर सकते हो, बट मैं आपको आंसर्स के बारे में क्वेश्चन के बारे में समझा रहा हूँ। ये देखिए fourth question, with the help of the scale find out total international tourism of the countries, total international tourism receipt of the country southern hemisphere. अभी देखिए मैप पे ध्यान दीजिए, साउथ अफ्रीका के पास देखिए एक मीडियम टर्म का आई गेस सर्कल है, ठीक है, एक मीडियम टर्म का सर्कल है। इजिप्ट का सर्कल शायद, सॉरी इजिप्ट का सर्कल भी एक मीडियम ही है मेरे हिसाब से। कनाडा इन सब का सर्कल छोटा है। तो आप मैप के थ्रू आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे ढंग से दिया नहीं है बट आप समझ गए होंगे। According to the map, fifth question पढ़ रहा हूँ आपके लिए। According to the map which country shows the lowest international tourism receipt in 2015। मतलब जिस कंट्री का सबसे छोटा सर्कल है उसने ही सबसे कम इनकम जनरेट की थी उस साल, और वो इस क्वेश्चन के हिसाब से है सबसे छोटा सर्कल साउथ अफ्रीका का। देखिए देख सकते हैं साउथ अफ्रीका का सर्कल सबसे छोटा है, विच इज उसका इनकम है टू टेन थाउजेंड अराउंड। ठीक है, तो इस तरह से आपको डेटा को फाइंड आउट करना है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये भी था लोकेटेड बार सर्कल के भी बेस है। देखिए एक और सर्कल, एक और क्वेश्चन सेम यहाँ भी है कि सबसे छोटा सर्कल जो होगा वो शो करेगा डेटा अबाउट 2000। अब 2000 क्या वो नहीं पता हमें, हाँ मिलियन डॉलर यूएस कुछ नहीं, तो 2000 यूनिट्स। मीडियम सर्कल होगा तो 4000 यूनिट और लार्ज सर्कल होगा तो 6000 यूनिट्स। ठीक है, ये क्वेश्चन, ये मैप किस बारे में, वर्ल्ड सैनिलाइज्ड एरियाज। सैनिलाइज्ड एरियाज नहीं पता सर तो कोई बात नहीं, हमें वर्ड से क्या करना है, हमें आंसर से मतलब है, है ना। तो हम आंसर तो लिख सकते हैं।
ये हमारा हो गया थीम, ठीक है। और पहला क्वेश्चन भी इसी बारे में होगा कि what is the theme of the map, तो हमने लिख दिया। And second question is about कि यहाँ पे टेक्निक कौन सी यूज़ की गई है, कार्टोग्राफिक टेक्निक। तो यहाँ पे सर सर्कल्स के थ्रू डेटा शो किया जा रहा है, इट मीन्स ये लोकेटेड सर्कल है, लोकेटेड सर्कल्स के थ्रू यहाँ पे डेटा यूज़ किया जा रहा है, यानी कि लोकेटेड सर्कल टेक्निक को यहाँ पे यूज़ किया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। होप सो कि आपको आइडिया आ गया होगा किस तरह से क्वेश्चंस के सॉल्व करने हैं हमें। According to the map which continent shows the lowest salinized area of the world. अब आपको कॉन्टिनेंट्स का नाम तो पता होना चाहिए, यहाँ पे शायद क्वेश्चन में दिया, मैंने ध्यान नहीं दिया, हाँ दिया है। देखिए जो सारे कॉन्टिनेंट्स है, कॉन्टिनेंट मतलब द्वीप, उनके नाम यहाँ पे दिए गए हैं। अगर ये क्वेश्चन इसी की जगह अबाउट होता कि आपको मैप में डेटा भरना है, तो वहाँ पे आपको फुल ब्लैंक मैप दिया गया होता है, बट यहाँ पे आपको मैप के थ्रू ही आंसर्स को लिखना होता है, इसलिए यहाँ पे कॉन्टिनेंट्स के नाम दिए गए हैं। तो किस कॉन्टिनेंट का जो भी, अ, सैनिटाइज एरिया है वो सबसे लोवेस्ट है, तो जिस कॉन्टिनेंट का सर्कल आपको सबसे छोटा लग रहा होगा, <laughs> वैसे मुझको, मुझे तो मोस्टली इक्वल ही लग रहा है, बट यहाँ पे आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए इसमें आंसर में लिखा है कि, अ, अच्छा एक हाईएस्ट का भी है एक लोएस्ट का भी है, तो हाईएस्ट वाला मैंने ध्यान नहीं दिया, सॉरी। तो हाईएस्ट किसमें है, जिस कॉन्टिनेंट यानी कि द्वीप का सर्कल सबसे बड़ा होगा, तो यहाँ पे जो है ऑस्ट्रेलिया का सर्कल सबसे बड़ा दिख रहा है मुझे भी, तो उस कंट्री का मतलब उस कॉन्टिनेंट का सॉरी जो सैनिटाइज एरिया है वो छोटा है, ठीक है। तो मतलब सॉरी वो सबसे हाईएस्ट है, वो सबसे ज़्यादा है, तो सर्कल है बड़ा है ना, इसका मतलब वहाँ का सैनिटाइज एरिया सबसे ज़्यादा है, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन था कि सबसे कम कहाँ का है, तो सबसे छोटा सर्कल आई होप कि ये है अफ्रीका का, इसलिए सबसे कम सैनिटाइज एरिया अफ्रीका का है, ठीक है। इस तरह से डेटा दिया गया। छोटा सर्कल मतलब लोएस्ट, बड़ा सर्कल यानी कि हाईएस्ट एरिया, ऐसा टाइप का। तो मैंने डेटा आपको बता दिया, समझना कैसे। Last one is compare total salinized area under Asia and Far East and Africa. दो द्वीप, दो कॉन्टिनेंट्स का आपको डेटा कंपेयर करना है। तो देखिए जो फार ईस्ट है, देखिए एशिया एंड फार ईस्ट, यहाँ का ये जो सर्कल है ना, ये एक्चुअली मुझे बड़ा लग रहा है, बट क्वेश्चन के हिसाब से, आंसर के हिसाब से यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये circle medium circle, medium size का साइज का सर्कल है। मीडियम साइज का सर्कल यानी कि यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड एरिया है ऑफ सैनिटाइज, और अफ्रीका का जो सर्कल है सबसे छो-, सबसे छोटा है, तो यहाँ पे जो उसका डेटा है वो है टू थाउजेंड का, ठीक है। तो दोनों का हमने कंपेयर किया, इसका डेटा है फोर थाउजेंड का, इसका डेटा है टू थाउजेंड का, ठीक है। एरिया यानी कि शहर जगह होंगी, तो यही डेटा यहाँ पे लिखा गया। तो एशिया एंड फार ईस्ट का जो एरिया है वो ज़्यादा है और अफ्रीका का कम है, वही लिखा गया है, ठीक है, देख सकते हैं। अभी हम लोग थोड़ा पाई डायग्राम की ओर जाते हैं। पाई डायग्राम ऑलरेडी आपने छोटी क्लासेस में देख रखा है, ठीक है। तो क्या होता है, एक ही सर्कल को डिवाइड किया गया होता है बहुत सारा मल्टीपल डेटा शो करने के लिए, ठीक है। ये देखिए, तो यहाँ पे इसका ये भी दिया गया, स्केल भी दिया गया, देख सकते हैं आप। ये क्वेश्चन किस बारे में वो देख लेते हैं सबसे पहले। तो ये क्वेश्चन है अबाउट वर्ल्ड एज स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। तो एज स्ट्रक्चर अभी उसे पर्टिकुलरली शो किया गया है यहाँ पे अलग अलग डेटा के हिसाब से। अगर देखिए इस टाइप का साइन होगा ऐसा आड़ा टेढ़ा, तो वो एज सर्कल है अबाउट सिक्सटी फाइव से ऊपर का, ठीक है। अगर ऐसी स्ट्रेट लाइन से, ये देखिए ये वाला डेटा, तो ये शो करता है फिफ्टीन से सिक्सटी फोर ईयर्स का एज। और अगर डॉट्स वाला साइड है, जैसे कि ये वाला साइड है देखिए, ठीक है, तो वो जीरो से फोर्टीन, यहाँ पे स्केल आपको ध्यान देना, वो डेटा शो कर रहा है, ठीक है। इसके लिए आपके पास चांदा भी होना चाहिए। इंग्लिश मीडियम वालों को अगर मेरी बात नहीं समझ रही चांदा क्या होता है, तो चांदा कुछ इस तरह का टूल होता है, ठीक है, ठीक है। तो इसके थ्रू आपको ये डेटा यहाँ पे डिग्रीज के हिसाब से निकालना पड़ता है, ठीक है। हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं। थीम तो आपको पता चल गया होगा, थीम है एज स्ट्रक्चर के बारे में, वर्ल्ड एज स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। कार्टोग्राफी यानी कि कौन सी टेक्निक यूज़ की गई है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया। पाई डायग्राम का शो यूज़ किया गया है यहाँ पे, ठीक है। अभी इसके बाद किस कंट्री में, ये देखिए आपको direct question, has shown maximum percentage of elder population. Elder population मतलब कि किस कंट्री में 65 प्लस की एज वाला, एज वाले लोग ज़्यादा हैं, ठीक है। तो हम लोग मैप पे जाते हैं, तो मैप में देखिए आप जिस सर्कल में ये ऐसे क्रॉस लाइंस, ये वाला क्रॉस लाइन का साइन सबसे ज़्यादा है, उसमें 65 प्लस एज वाले लोग ज़्यादा होंगे। तो देखते हैं किस कंट्री में है, आपको ये डिग्री से नापना होगा। अभी देख सकते हैं आप एज ग्रुप है, जर्मनी में मेरे हिसाब से ये ज़्यादा है, आप एंगल से एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है। अगर ये साइड जिसमें ज़्यादा रहेगी वहाँ पे बूढ़े लोग सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो आंसर में जर्मनी है तो हम जर्मनी लिखेंगे, ठीक है। इसी तरीके से आपको ये सारे सम सॉल्व करने हैं, बाकी सब भी ऐसे ही है। तो होप सो कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें।